हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। Welcome to electronic study YouTube channel. UPTET CTET परीक्षा को लेकर के बात की जाए, प्राइमरी शिक्षक भर्ती, जूनियर शिक्षक भर्ती, सभी की सभी परीक्षाएँ आपकी एक साथ में कहीं ना कहीं अब देखने को मिल रही हैं। जिसमें से जूनियर एडेड को लेकर के यहाँ पर अगर हम बात करें तो 17 अक्टूबर को इसकी परीक्षा तिथि जो है वो आपकी फिक्स हो गई है। ऐसे में दूसरी तरफ CTET आपका 2021 का, उसकी भी परीक्षा तिथि जो है वो दिसंबर जनवरी बता दी गई है। यहाँ पर फॉर्म भी CTET के जो आपका 2021 का फॉर्म है वो इस समय भरा जा रहा है। बिल्कुल से लेट ना करें, इस बार परीक्षा आपकी ऑनलाइन होनी है। 20 सितंबर से फॉर्म भरा जा रहा है, 19 अक्टूबर तक आपका जो फॉर्म है ये CTET 2021 के लिए भरा जाएगा। यहाँ पर अभी कन्फ्यूज़न इस चीज़ का है कि CTET पढ़ें या UPTET पढ़ें, तो मैं आपको बता दूं अब UPTET का नोटिफिकेशन जो है वो पूरी संभावना है कि आपको देखने को पहले ही मिल जाए। 28 नवंबर जो है वो परीक्षा तिथि बताई है UPTET की। यहाँ पर सरकार यूपी गवर्नमेंट को लेकर के बात की जाए तो सारे काम बहुत ही तेज़ी से करने के मूड में है। कारण उसके पीछे यही है कि अगले साल स्टार्टिंग की अगर बात की जाए तो जो विधानसभा चुनाव है वो देखने को मिलने वाले हैं। उससे पहले ही कहीं ना कहीं UPTET की परीक्षा जो है उनके द्वारा करा लेने की पूरी तैयारी है। फिलहाल के लिए CTET आ चुका है। आपको हम बता दें, आप CTET परीक्षा पास करें या UPTET परीक्षा पास करें, दोनों की ही वैलिडिटी जो है वो रहेगी आपकी जब हम सुपर टेट परीक्षा की बात करते हैं। तो ऐसे में CTET परीक्षा आपकी दिसंबर जनवरी में होने वाली है, जनवरी लास्ट तक में या फिर फरवरी स्टार्टिंग में आपका परीक्षा परिणाम आ सकता है। वहीं जो सुपर टेट शिक्षक भर्ती की बात की गई है उसको इन्होंने पहले ही आपके कराने की बात की है दिसंबर तक में। तो ध्यान आपका पूरी तरीके से UPTET पर होना चाहिए, लेकिन CTET को भी बिल्कुल से छोड़िएगा नहीं, क्योंकि साथ में आपका एक केवल पैडागॉजी वाला सेक्शन, यहाँ से कंटेंट वाली चीज़ें जुड़ती हैं, उनको भी आप प्रैक्टिस करते चलिए, पढ़ते चलिए। क्लासेस अन अकेडमी पर भी आपको फ्री की स्पेशल क्लासेस वहाँ पर मिलती हैं, वहाँ से भी पढ़ सकते हैं, प्लस के कोर्सेज़ को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर अगर और कोई इसके अलावा सवाल है आपका तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। सुपर टेट के बारे में भी मैंने बात कर दी है, आगाज़ हो चुका है, परीक्षा आपको देखने को ज़रूर मिलेगी। एक भर्ती सत्तर हज़ार तक की वैकेंसी को लेकर के देखने को ज़रूर मिलेगी। यहाँ पर आप प्लस कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। CTET two zero two one दिसंबर जनवरी के लिए कंप्लीट बैच कोर्स है ये आपका। और यहाँ पर एजुकेटर्स को आप देख पा रहे होंगे एक अक्टूबर से ये बैच कोर्स शुरू हो रहा है। प्राइसिंग प्लान्स यहाँ स्क्रीन पर है आपकी, छः महीने और बारह महीने की फ़ीस। मेरा रेफरल कोड और इस बैच कोर्स की जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहाँ से आप इस कोर्स तक रीच आउट कर सकते हैं अपना। आप यहाँ पर पहुँच सी टी ई टी की एक बेहतरीन तैयारी शुरुआत से स्टार्टिंग से पूरे सिलेबस को लेकर के कर सकते हैं। कोई और सवाल है तो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर लिखें। Thanks for watching.